नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं जीडीएस का सबसे भरोसेमंद YouTube channel GDS original. GDS से जुड़े सभी लेटेस्ट खबर पाने के लिए ये चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, मैं देख रहा हूँ कि मेरी कमेंट बॉक्स में सभी GDS result West Bengal और इसकी कट ऑफ के बारे में पूछ रहे हैं, इसलिए मैं इस वीडियो में आपको रिजल्ट और कट ऑफ की सही जानकारी दूंगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए। दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि वेस्ट बंगाल का रिजल्ट शॉर्ट लिस्टेड हो चुका है और ये एक हफ्ते के अंदर ही आ जाएगा। मैं आपको एक कन्फर्मली बता रहा हूँ क्योंकि ये रिज़ल्ट मई में ही आ जाना चाहिए था, लेकिन इतने दिनों की हड़ताल के वजह से डिले हुआ। सरकार अब जितनी जल्दी हो सके रिक्वायरमेंट करेगा, क्योंकि इतने दिनों के हड़ताल की वजह से बहुत कम पेंडिंग है और दूसरी तरफ से जीडीएस कर्मचारी का संख्या भी बहुत कम है। तो आप धीरज रखिए और एक हफ्ता सिर्फ वेट कीजिए। अब हम आपको कट ऑफ के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, बहुत सारी चैनल पे दिखा रहा है कि एसटी के लिए इतना, एससी के लिए इतना, जनरल के लिए इतना कट ऑफ आएगा, लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल गलत है। आपका कट ऑफ मार्क ऐसे नहीं आएगा। दोस्त, जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे थे तो आपने पाँच पोस्ट प्रेफरेंस दिए थे, जो हम आपको पिक्चर में दिखा रहा है ऐसे। तो सपोज आपका परसेंटेज 83.5 है, तो आपने जो जगह को सिलेक्ट किया है उस जगह पर आपके जैसा और भी कई कैंडिडेट ने सिलेक्ट किया है, तो उनमें से जिसका परसेंटेज ज़्यादा होगा उसे ही मिलेगा। तो जो पोस्ट वन है वहाँ पर आपके जैसा और भी कई कैंडिडेट सिलेक्ट किया है, उनमें से किसी का परसेंटेज 93 परसेंट है, उस पोस्ट पे उसका ही परसेंटेज हाईएस्ट है, इसलिए पोस्ट वन उसे ही मिलेगा। ऐसे ही बाकी सब पोस्ट में भी देखा जाएगा कि किसका परसेंटेज हाईएस्ट है। तो आपका जो परसेंटेज है 83.5 परसेंट, आपने जो पोस्ट प्रेफरेंस में फोर्थ पोस्ट प्रेफरेंस लिया है वहाँ पर आपका परसेंटेज ही हाईएस्ट है, इसीलिए पोस्ट फोर आपको मिलेगा। पोस्ट फाइव में भी आपका परसेंटेज हाईएस्ट होगा, लेकिन आप पोस्ट फोर पर सिलेक्ट हो गए हैं, इसीलिए आप पोस्ट फाइव पर नहीं जा सकते। तो दोस्तों, ऐसे ही सिलेक्शन होगा और आपके कट ऑफ मार्क आपकी सिलेक्टेड एरिया की बेसिस में आएगा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, और आपका जो डाउट है वो हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए, हम उसको सॉल्व करने की पूरी तरह से कोशिश करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।